जी प्रणाम।
शुभ आशीर्वाद बेटा। बोलिए क्या पूछना चाह रहे हैं?
हाँ म- मैं शॉर्ट में बता देता हूँ आपको सब मालूम ही है।
हम्म।
मतलब मेरे साथ क्या क्या हुआ। अब भोपाल से माता जी।
कहाँ से बात कर रहे हैं आप? अच्छा अच्छा। अपनी लाइफ के बारे में जानकारी चाहिए आपको?
हाँ, मुझे ये पूछना है, अभी मेरी पाँच महीने से इनसे बात नहीं हो रही है ठीक है।
आपको मत बो, आप आप मत बताइए ना बेटे।
जी।
आपने फोन लगाया है माँ बगलामुखी शक्ति सिद्धपीठ सिवनी मध्य प्रदेश में, है ना?
जी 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 माता जी।
यही लगाए हैं ना बेटे?
जी माता जी।
तो आपको अपनी जानकारी यहाँ नहीं देना है, यहाँ से जानकारी प्राप्त करना है। और यहाँ से जो परामर्श आपको मिल रहा है और यहाँ से जो बताया जाएगा गुरु माता के द्वारा, यह पूर्ण सत्य है या नहीं, आप जवाब देंगे केवल। ठीक है? आपको कुछ भी नहीं बताना है यहाँ पर। ठीक है?
जी माता जी।
आपके जीवन में धोखा चल रहा है। आप बड़े ज्ञानी हैं, बहुत विद्वान हैं, परंतु जिसके ऊपर आप अधिक भरोसा किए वही व्यक्ति आज आपको समझने को तैयार नहीं है, क्योंकि आपके और सामने वाले के बीच में भ्रांतियां फैल चुकी, भ्रांति हो गई है, जिसे शंका कहते हैं। समझ रहे?
जी माता जी।
ये सत्य है या नहीं?
सत्य है माता जी।
जबकि आपने आपके अपने जीवन में
जी।
सबसे बड़ा सुख वही सोचा कि ये मेरा सबसे बड़ा सुख है, ये मेरा जीवन का साथी होगा, मेरे सुख और दुख का साथी होगा। और आज वह सुख दुख का साथी बनने वाला व्यक्ति आज वो बहक रहा है दूसरों की बातों में लग करके और आपको कष्ट दे रहा है। अभी वर्तमान की स्थिति में आपका मन बड़ा चिंतित है, बहुत व्यथित है। सटीक निर्णय लेने में आप सामर्थ्यवान नहीं हो रहे हैं।
पाँच दिन।
अब आपको ऐसा लगने लगा है कि अगर हम उनसे बात नहीं हुई तो हम तो मरने को भी तैयार हैं। मतलब बहुत सारे नकारात्मक विचार आपके अंदर आ रहे हैं, आ रहे हैं या नहीं?
जी माता जी।
लेकिन आपको हिम्मत नहीं हारना है। और आज वो जो कन्या दूसरों के बातों में लग करके और अपने आपको जो धोखा दे रही, इससे पहले तो वो संपूर्ण समर्पित थी, तन मन धन सबसे समर्पित थी आपसे, थी कि नहीं?
जी।
और आज वो जब सटीक निर्णय लेने की बात आई है तो वो मुकर गई।
पाँच महीने हो गए मतलब उसको भी मिसगाइड करा, मतलब उसका भी मतलब यूज ही कर रहे हैं एक तरीके से ये लोग। कोई बेचारा क्या करे व्यक्ति सामने वाला।
वो सत्य है या नहीं?
जी।
और और आप क्या चाहते हैं वो बताइए।
मैं माता जी एक तो ये चाहता था जो कंफ्यूजन है वो दूर हो, ये व्यक्ति वापस मतलब बात तो करे, समझे तो एक बार सारी प्रॉब्लम, यदि ये व्यक्ति मेरे सपोर्ट में आ जाए माता जी, तो जो ये लोग आरोप लगाए हैं मेरे ऊपर पूरे कॉलेज में मुझे मतलब बहुत बुरी तरीके से इंसल्ट भी की, बदनामी भी की, ऊपर से मुझे भी बोला गया कि तू काय का देवी का साधक है, ढोंग करता, आडंबर करता, हमारे एचओडी सर ने मतलब बहुत आधे एक घंटे मुझे अपमानित किया था चौबीस मार्च के दिन।
हम्म। हम्म।
और मुझे पता नहीं था कि वो इतने गैम्बलर आदमी है कि वो भी झूठे लोग के साथ ही मिल जाएंगे। यदि ये व्यक्ति मेरे सपोर्ट में आ जाएगा तो उनके सारे आरोप खत्म हो जाएंगे।
हम्म हम्म।
फिर इन लोग ने इनके जो मेरी फ्रेंड इसके घर पे भी मेरा अगेंस्ट ही बोला है, इसके भाई और पूरे घर वाले भी पहले मेरे बहुत फेवर में थे, वो सारे फिर अगेंस्ट में हो गए।
क्या है, कुछ तो साधना, कुछ तो भक्ति आपने की है और उसमें गड़बड़ी हुई है। माता की जो भक्ति, जो पूजन आराधना आपने की है, वो उसमें गड़बड़ी करे हैं आपने, किए हैं कि नहीं?
जी।
मनमानी, हम्म?
मुझे नहीं, मनमानी नहीं करी है, मतलब मनमानी
मनमानी भक्ति, मनमानी साधना, बिना गुरु के सानिध्य से आपने अपनी साधना को प्रबल बनाने का प्रयास किया।
नहीं नहीं, बिना गुरु के तो नहीं किया, जो जैसा गुरु ने सिखाया था उसी के अनुसार ही किया है बस। बस ये कुछ नहीं हुआ था माता जी, ये लोग जो है थोड़ा जलते थे, ये लोग जलने के कारण इसमें शिवम द्विवेदी नाम का लड़का है, मुझे पता नहीं था इतना ये दुष्ट प्रकार का होगा।
हम्म। हम्म।
इसने इसने क्या किया, मेरे फ्रेंड को भड़काया कि मैं उसको बदनाम कर रहा हूँ, और पीठ पीछे यही मेरे बारे में बोले बदनाम कर रहे हैं। और इसका इंटेंशन मेरे फ्रेंड के प्रति बहुत जो गलत होता है ना महिलाओं के प्रति, ये अपनी बहन, दूसरे की बहन बेटियों को भी अपने जैसा नहीं समझते, उस प्रकार का ये व्यक्ति है।
हम्म। हम्म हम्म।
और सारी राजनीति जहाँ तक मुझे जितना समझ में आया है, इसी व्यक्ति ने किया है पूरा का पूरा।
देखो, जो भी किया माता रानी की कृपा से वो सब ठीक होना चाहिए, सब आपकी मनोस्थिति भी ठीक हो जाए और माँ भगवती की कृपा से आपके जीवन में जो अच्छा होगा वही होना चाहिए और जो बुरा है वो नहीं होना चाहिए। आप जो निर्णय लेते हैं, आपको लगता है कि ये हमारे लिए अच्छा है, ये हमारे लिए सूटेबल है, तो ये निर्णय आपने ले लिया और आपको लग रहा है कि मैं जो निर्णय लिया हूँ वो मेरे लिए जीवन में अ, कई गुना शुभ फलदायी निर्णय होगा। लेकिन अगर आप माता रानी की भक्ति करते हैं, ठीक है, माता रानी की भक्ति करते हैं तो माता रानी आपको वो देगी जो आपके लिए जीवन भर अच्छा होगा।
जी।
इस कलिकाल के वशीभूत होकर के आपने जो निर्णय लिया वो अभी आपके वर्तमान सुख के लिए ठीक था, लेकिन आपके जीवन में जिंदगी भर आपको जो सुख प्राप्त होगा वो परमात्मा की कृपा से प्राप्त होगा और वो लाइफ भर अच्छा रहेगा। यह जीवन सार्थक होता है। हम निर्णय लेते हैं हमारे सुख के लिए, लेकिन जो अगर परमात्मा के शरण में आप हैं तो परमात्मा वो आपको झूठ कपट छल क्षुद्र से के साथ जीना ही नहीं देना चाहेंगे। आपके साथ जो अच्छा होने वाला है वो आपको परमात्मा देंगे, जो आपके साथ बुरा कर देंगे, आपके साथ नहीं होंगे, आपके साथ छल कर देंगे, तो ऐसे छलिया लोगों को परमात्मा और माँ भगवती खुद ही दूर हटा देती हैं। इसीलिए आपके जीवन आपको जो अच्छा लग रहा है
जी।
वो आप प्राप्त करना चाहते हैं, लेकिन आपके जीवन में आपकी जो नेत्र है ना, इसमें अज्ञान रूपी अंधकार का मोतियाबिंद लगा हुआ है और वो मोतियाबिंद के कारण आपको जो सत्य है वो दिखाई नहीं दे रहा है, जो असत्य है वो दिखाई दे रहा है। इसी को कहते हैं माया। परमात्मा माया दिखाते हैं जो सत्य नहीं है, और जो परम सत्य है उसे छुपा देते हैं, और उस परम सत्य को जानने के लिए परमात्मा स्वयं फिर सदगुरु से जोड़ देते हैं और फिर वो यह ज्ञात करवा देते हैं कि पुत्र, जो तू देख रहा था वो सत्य नहीं था, जो सत्य है वो तुझे दिख नहीं रहा है, तो मैं सदगुरु के सानिध्य में तुझे डाल देता हूँ, डाल देती हूँ, मैया कहती हैं। और वह परम सत्य परम दिव्य को, दिव्यता को आपके दिव्य दृष्टि से आप स्वयं देख पाओगे और फिर स्वयं निर्णय लोगे कि ये जो मेरे लिए नहीं था वो माँ भगवती ने स्वयं दूर करवा दी, और जो मेरे लिए सही होगा वो माँ भगवती मुझे जुड़वा देंगी। तो इस असत्य के पीछे कब तक दौड़ते रहेंगे बेटे? जब तक हमको ज्ञान नहीं होता, सद्ज्ञान की प्राप्ति नहीं होती है, वो उस परम सत्य को दिव्य दृष्टि से देखने की सामर्थ्यता तब तक नहीं होती है जब तक आप भटकते रहते हैं। जिस दिन वही माँ भगवती की कृपा से आपको दिव्य साधक सिद्ध महापुरुष का सानिध्य प्राप्त हो जाएगा, परम सत्य को आप देखने में सामर्थ्यवान हो जाएंगे, तो फिर यही सुख रखा है। और बहुत अच्छी बात तो ये है कि आपके साथ में जो बुरा हादसा होने वाला था वो हादसा होने से आप बच गए, और कुछ टेंशन लेकर ही सही, कुछ दिनों बाद यह दुख वाला जो घाव है ना, दर्द वाला जो घाव है, वो घाव तो भर जाएगा, लेकिन आप जीवन में आपको पूर्ण आयु मिली तो वह पूर्ण आयु को आप भोग करके जाएं।
जी माता जी।
माँ भगवती दुष्टों को अपने भक्त के जीवन से स्वयं निकाल देती हैं और वही आपके साथ हुआ है।
ये तो मुझे पता है, इन लोगों ने मुझे मारने की धमकी दी थी, मतलब ये लोग चाहते ही थे।
अरे भैया, हम हमारा जो आपको इनडायरेक्टली जो संदेश जा रहा है वो पूर्ण सत्य है या नहीं है बताइए?
सत्य है।
इसीलिए आपको जो अच्छा लग रहा था, जो आपके लिए सूटेबल नहीं था और आपको अच्छा लग रहा था, वो परमात्मा को दिख रहा था कि नहीं ये तेरे लिए सत्य नहीं है, गलत है, ठीक है तो तू माया के जाल में थोड़े दिन लिपट के देख ले, फिर तेरे को क्या रिजल्ट मिलता है सुनील। तो वो रिजल्ट आपको मिल गया। आप झूठे माया के चक्कर में लिप्त होकर के भी देख लिए कि पूर्ण सत्य क्या है, लेकिन आप माँ भगवती के सानिध्य में, पार्वती जी के दिव्य स्वरूप के सानिध्य में आप अपने जीवन को जी रहे हैं। हल्की फुल्की भक्ति आराधना कर लेते हैं माता जी की, पूजन पाठ जो आप कर लेते, करते हैं कि नहीं आप?
नहीं, मेरी हिस्ट्री वो है ललिता माता त्रिपुर सुंदरी माता जो है, मैं उन्हीं की मतलब
ललितांबा त्रिपुर सुंदरी क्या है?
वो माँ भगवती है, राज राजेश्वरी।
कौन है राजराजेश्वरी?
दस महाविद्याओं में जो तीसरी महाविद्या है वो है।
राइट। तो ये जो त्रिपुर सुंदरी है, तुम्हें तो दोनों आंखों से केवल एक ही लोक को देख रहे हो, वो तूने पूरे तीनों लोकों को देखने वाली त्रिपुर सुंदरी माँ भगवती महाकाली महालक्ष्मी और महासरस्वती तीनों का समावेश है इस दिव्य तेज है माँ भगवती त्रिपुर सुंदरी का। ठीक है, तो ये त्रिपुर सुंदरी तीनों लोकों में देख करके और अपने भक्त को वह शुभ फल प्रदान करती हैं। लेकिन तुम इस कलयुग में आपका जो मृत्यु लोक में जन्म हुआ है, यहाँ के राग रंग झूठ कपट सबको भोग लिए आपने। अब आपको माँ भगवती ने यह दृश्य दिखा भी दी और आपको सिद्ध संत महापुरुषों के सानिध्य में जोड़ करके और उस परम सत्य को भी दिखा देंगी। इसीलिए इस भूल भुलैया के चक्कर में मेरा बेटा सुनील भूल गया था, गुम गया था, लेकिन मैं उसको वापस ले आऊंगी। ये माँ भगवती का ध्येय और माँ भगवती सफल होंगी, क्योंकि वो राज राजेश्वरी ऐसे ही नहीं बनी है, त्रिपुर सुंदरी ऐसे ही नहीं है वो। और त्रिपुर सुंदरी का दिव्य तेज से माँ बगलामुखी देवी का प्राकट्य हुआ है,
मैंने सुना था आपका वीडियो में, आपने सुन, मैंने सुना था।
है ना। तो बगलामुखी ही त्रिपुर सुंदरी है, राज राजेश्वरी त्रिपुर सुंदरी है माँ भगवती।
जी माता जी।
त्रिपुर भैरवी भी इनको कहा जाता है, भैरव पत्नी।